हेलो स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सभी की तैयारी बेहतर चल रही होगी। आपका एग्जाम डेट कभी भी आ सकता है, तो आप सभी अलर्ट रहिएगा। साथ ही आज हमारा चाइल्ड साइकोलॉजी का फिफ्थ लेक्चर है। आज हम चाइल्ड साइकोलॉजी में जीन पियाजे के सिद्धांत को समझेंगे। इससे पहले हम पिछली कक्षा में जो पढ़े थे उसका फटाफट रिवीजन करेंगे। कल हम स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट देख रहे थे, आपके डेवलपमेंट के क्या-क्या स्टेजेस हैं, तो हमने ये समझा था कि सामान्य रूप से हमारा जो विकास की अवस्था है वो सात रूपों में होता है, जो माता के गर्भ से प्रारंभ होता है और शैशवावस्था से होते हुए बाल्यावस्था, फिर किशोरावस्था, युवावस्था, फिर प्रौढ़ावस्था को पार करते हुए वृद्धावस्था तक पहुंचता है। वृद्धावस्था के बाद विकास रुक जाता है, क्योंकि वृद्धावस्था के बाद एक बालक मृत्यु को प्राप्त करता है। अर्थात विकास जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, ये हम कल देख चुके थे। जब तक हम मृत्यु को मृत्यु को प्राप्त नहीं कर लेते तब तक हमारा विकास चलता ही रहता है। तो रही बात प्रौढ़ावस्था की, तो हमने समझा था कि प्रौढ़ावस्था कौन सी अवस्था है आपके, तो ये आपकी युवावस्था और वृद्धावस्था के बीच की अवस्था है। अर्थात ना तो व्यक्ति पूरी तरीके से वृद्ध होता है और ना ही पूरी तरीके से यंग होता है। तो ये क्या है आपका प्रौढ़ावस्था है। प्रौढ़ावस्था के बाद आपका वृद्धावस्था आ जाएगा। क्रम हम देख रहे थे तो गर्भावस्था आपका पहला अवस्था था, दूसरा आपका शैशवावस्था था, तीसरा बाल्यावस्था, चौथा किशोरावस्था, पांचवा बाल्यावस्था सॉरी युवावस्था और छठवां प्रौढ़ावस्था और आपकी जो अंतिम अवस्था है वो है वृद्धावस्था। तो ये थी अवस्थाएं। चूंकि मनोवैज्ञानिक के अनुसार भी अवस्थाओं को बांटा गया है, क्योंकि ऐसे बहुत से मनोवैज्ञानिक हुए हैं जिन्होंने विकास का अध्ययन किया है और विकास में जितनी भी हम अवस्थाएं देखते हैं उन सबको स्पष्ट रूप से समझा है। तो आज हम एक विशिष्ट मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे, जो हमारे बाल मनोविज्ञान के पिता भी कहे जाते हैं, तो उनके अनुसार उन्होंने क्या किया है, बालकों के मानसिक विकास के आधार पर विकास की अवस्थाओं को बांटा है, जो चार प्रकार से हैं। ये चार प्रकार आज हम समझेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये ये कल हम देख चुके थे, क्रम से जमाने को पूछेगा तो ये सब चीजों को आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। गर्भावस्था देख चुके थे। चलिए तो आज हम समझेंगे जीन पियाजे का सिद्धांत। तो जीन पियाजे का सिद्धांत क्या है, तो सबसे पहले देखिएगा कि जीन पियाजे ने मानसिक विकास के आधार पर अवस्थाओं को चार रूपों में बांटा है। पहले ये समझेंगे जीन पियाजे studies the cognitive development of the child in depth and explain the mental development of human beings in terms of cognitive development. Cognitive development का मतलब क्या होता है? संज्ञानात्मक विकास। और आपका संज्ञानात्मक विकास किससे संबंधित है? आपके मानसिक विकास से संबंधित है। जीन पियाजे ने बालक के संज्ञानात्मक विकास का गहराई से अध्ययन किया है और मानव के मानसिक विकास की व्याख्या संज्ञानात्मक विकास के रूप में किया है। मतलब उन्होंने मानसिक विकास को क्या कहा है? संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत का है। अब इसके अनुसार जो हमारी विकास की अवस्था है वो कितने रूपों में होती है? चार रूपों में होती है। पहला है आपका सेंसरी मोटर स्टेज। इसका मतलब क्या है? संवेदी गामक अवस्था। इसे हम क्या कहते हैं? संवेदी, संवेदी गामक अवस्था। संवेदी गामक अवस्था में बच्चे की उम्र क्या होती है? तो याद रखिएगा जीन पियाजे ने पहला जो स्टेज है जिसे हम संवेदीगामक अवस्था या इंद्रियगामक अवस्था कहते हैं, इसको जन्म से, जन्म से दो वर्ष रखा है या जीरो से दो वर्ष रखा है। ये हम लोग एक एक करके समझेंगे, अभी बस इतना ध्यान रखिए कि इसको किस किस एज में बांटा है। तो ये हो गया आपका पहला स्टेज जिसे हम संवेदीगामक अवस्था या इंद्रियगामक अवस्था या सेंसरी मोटर स्टेज कहते हैं। दूसरा है आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज। दूसरा क्या है आपका? Pre operational stage. इसकी उम्र क्या है? तो जीन पियाजे जी ने इसे दो से सात वर्ष बताया है। कितना बताया है? दो से सात वर्ष बताया है। इसे हम क्या कहते हैं? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। तीसरा जो आपका स्टेज है वो कॉन्क्रीट ऑपरेशन, मतलब मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अब इसमें बच्चे की उम्र क्या होगी? तो इसमें बच्चे की उम्र सात से बारह वर्ष होगी। बच्चे की उम्र क्या होगी? सात से बारह वर्ष। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था ऐसी अवस्था होती है जिसमें बच्चा क्या करता है? तर्क करना प्रारंभ कर देता है। पहले तो दो वर्ष तक बच्चा बहुत छोटा रहता है, ठीक से बोल तक नहीं पाता है। फिर थोड़ा वो बड़ा होता है दो से सात वर्ष के बीच, तो वो भाषा का विकास उसमें होने लगता है, वो शब्दों को स्पष्ट रूप से बोलने लगता है। अब जब बच्चा बोलने लगेगा, भाषा का प्रयोग करने लगेगा, तो वो धीरे धीरे बड़ा होगा, तो क्या करेगा? तर्क करना स्टार्ट कर देगा। फिर आता है आपका चौथा stage, stages of formal operations. इसका मतलब क्या है आपका? अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। याद रखिएगा, चौथी अवस्था को हम क्या कहते हैं? अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। इसकी उम्र क्या है? तो जीन पियाजे जी के अनुसार ट्वेल्व प्लस जो होता है वो होता है आपका अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अब बच्चा जो तर्क कर रहा था उसके तर्क में भी अब क्या आ रही है? विस्तार देखने को मिल रहा है हमें, या व्यापकता देखने को मिल रहा है।
चलिए आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हो सकता है।
हमारा Competition Community आप लोगों के लिए CGPSC का नया बैच ठीक आपके Gandhi Chowk में 19 जुलाई को प्रारंभ कर रहा है, जो आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है। साथ ही स्टार्टिंग के जो 50 स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए स्पेशल ऑफर होगा, तो आप जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन प्रारंभ कर सकते हैं। साथ ही महिला पर्यवेक्षक जो अपने आप में महिलाओं के लिए एक प्रतिष्ठित पोस्ट है और इसकी संख्या 1750 है, इसकी इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं जो हमारे Gandhi Chowk में 10 जुलाई को प्रारंभ हो रहा है। मंगला चौक में भी आप ये क्लास देख सकते हैं। मंगला चौक और Gandhi Chowk दोनों में ही आपकी कक्षाएं चलेंगी। साथ ही ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही मोड में होगी। और अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं।
तो ये आप लोगों के लिए एक छोटा सा इंफॉर्मेशन था जो आपके और आपके मित्रों के लिए भी उपयोगी हो सकता है। अगर आप हमारे Competition Community से जुड़ना चाहते हैं, अपने स्टडी को और बेहतर बनाना चाहते हैं, तो आप दिए गए इंफॉर्मेशन को फॉलो कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हम हम देख रहे थे जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास है, उसे कितने रूपों में बांटा गया है? चार रूपों में बांटा गया है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है कि सबसे पहले क्वेश्चन देखिएगा, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक बाल विकास की कितनी अवस्थाएं हैं? तो जस्ट हमने पढ़ा है कि जीन पियाजे ने मानसिक विकास के आधार पर बच्चों की अवस्थाओं को कितने भागों में बांटा है? तो चार भागों में बांटा गया है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए गलत, बी गलत, बी सही है क्योंकि इसमें चार अवस्थाएं दिया है, पांच अवस्थाओं की बात ही नहीं हुई है, छह अवस्थाएं की भी बात नहीं हुई है। याद रखिएगा जीन पियाजे ने बच्चों को कितने अवस्थाओं में बांटा है? तो चार अवस्थाओं में बांटा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई है। बच्चों के बौद्धिक विकास, बौद्धिक विकास मीन्स मानसिक विकास। अभी हमने पढ़ा था कि बालकों के मानसिक विकास के आधार पर विकास को जीन पियाजे ने कितने भागों में बांटा है? चार भागों में बांटा है। कौन कौन सा हमने देखा था? हमने सबसे पहले देखा इंद्रियगामक अवस्था या संवेदीगामक अवस्था, जो कितना है? जीरो से दो वर्ष या जन्म से दो वर्ष। आप लोग नोट भी करते जाया करिए। दूसरा क्या है आपका? दूसरा है आपका पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, जिसे दो से सात वर्ष में बांटा गया है। उसके बाद मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जिसे सात से बारह वर्ष में बांटा गया है। और चौथा आपका अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो ये चार अवस्थाएं हैं। तो किसने बांटा है आपके? स्किनर के द्वारा नहीं, कोहलबर्ग के द्वारा नहीं, एरिक्सन के द्वारा नहीं, जीन पियाजे के द्वारा। तो पियाजे के द्वारा बांटा गया है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। बौद्धिक विकास बोले या मानसिक विकास बोले या संज्ञानात्मक विकास बोले, याद रखिएगा इसका नाम, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। संज्ञानात्मक विकास, बौद्धिक विकास, मा, मानसिक विकास, तो ये इनको याद रखना है आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सबसे पहले हम देखेंगे सेंसरी मोटर स्टेज। इसका मतलब क्या है? इंद्रियगामक अवस्था। मतलब इस स्टेज में जो बच्चा होता है ना, वो अपनी इंद्रियों के द्वारा सारे काम को करता है। कैसे? अब देख लीजिए, अगर बच्चे को कोई चीज़ अच्छी नहीं लग रही है तो वो रोना शुरू कर देता है, अगर कोई चीज़ अच्छी लग रही है तो हंसना स्टार्ट करता है, मुस्कुराता है। मतलब वो ज़्यादातर क्या करता है, अपने भावों को प्रकट करता है अपनी शारीरिक क्रियाओं के द्वारा। अगर कोई सामान चाहिए तो उसे हाथ से पकड़ने का प्रयास करता है। इसमें शारीरिक क्रियाएं ज़्यादा होती हैं। क्यों? क्योंकि बच्चा बोल नहीं पाता है, बच्चे के इतने कंठ का विकास ही नहीं हुआ रहता है कि वो किसी चीज़ को स्पष्ट रूप से बोल सके। वो ले दे के थोड़ा सा क्या करता है, आप देखिए यहाँ पर हम स्टेज की बात करें तो ये बच्चा कितना है, अभी जन्म हुआ है इस बच्चे का, ठीक। हमने देखा जन्म से, और ये बच्चा कितने वर्ष का है आपका, दो वर्ष का है। तो ये कौन सी अवस्था है आपकी, इंद्रियगामक अवस्था है। इसे इंद्रियगामक अवस्था क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें बच्चा इंद्रियों का प्रयोग ज्यादा करता है। आप देखेंगे इस स्टेज में बच्चा ऐसा होता है ना कि आप उन्हें, इंद्रियां बहुत अलर्ट होती हैं इसमें। अगर कोई बच्चा है, अगर वो रो रहा है तो आप उसे थोड़ा सा प्यार कर ले, चॉकलेट वगैरह दे दे तो तुरंत खुश भी हो जाता है। लेकिन क्या बड़ों के साथ ऐसा होता है? अगर वो नाराज है तो वो मनाने में बहुत टाइम लग जाएगा, क्योंकि वो बहुत परिपक्व हो चुके हैं। लेकिन इसमें बच्चा क्या होता है, इनका संवेग बहुत जल्दी बदलता रहता है, पल भर में गुस्सा हो जाते हैं, हंसने भी लगते हैं, अगर आप इनको डराएंगे तो भयभीत भी हो जाते हैं। तो ये ऐसी स्टेज होती है। तो जीरो से दो वर्ष की अवस्था क्या होती है आपकी, सेंसरी मोटर स्टेज या इंद्रियगामक अवस्था। इसके बारे में कुछ पॉइंट्स देखेंगे, यहाँ ध्यान दीजिएगा। इस अवस्था में बालक केवल अपनी संवेदनाओं और शारीरिक क्रियाओं की सहायता से क्या करता है, ज्ञान अर्जित करता है, ठीक। दूसरा पॉइंट है, जब बच्चा जन्म लेता है तो उनके भीतर सहज क्रियाएं होती हैं। इन सहज क्रियाओं और ज्ञान इंद्रियों की सहायता से बच्चा वस्तुओं, वस्तुओं की जो ध्वनियां होती हैं, स्पर्श, मतलब अगर कोई बच्चा मगन है, खेलने में मगन है, तो आप उनको थोड़ा सा डांटिएगा, आवाज लगाइएगा, तुरंत पलट के ऐसे देखते हैं। तो आप लोग ये सब इसी की बात कर रहे हैं कि अपने ध्वनियों, स्पर्श, अगर आप बच्चा खेल रहा है, कुछ कर रहा है, आप उनको टच कर दीजिए तो वो बच्चे स्पर्श को भी समझ जाते हैं। तो ये होता है आपका इंद्रियामक अवस्था का। गंधों का अनुभव प्राप्त करता है, स्मेल को वो समझ जाते हैं, लेकिन क्या है ना, वो अपनी भावनाओं को ठीक से प्रकट नहीं कर पाते। होता क्या है कि हम अभी स्पष्ट रूप से जो भी होगा हम उसे बोल सकते हैं, लेकिन इस अवस्था में बच्चा क्या करता है, अपनी इंद्रियों का ज्यादा प्रयोग करता है, शारीरिक क्रियाओं के द्वारा करता है। अगर बताया गया ना कि अगर अब वो बच्चा कोई चीज उसको अच्छी लग रही तो हंसेगा, हल्का सा मुस्कुराएगा, अगर आप उसे डराओगे तो वो भयभीत हो जाएगा, और ज्यादा अगर उसे कोई चीज बुरी लगेगी तो रोने लगेगा। तो ये होता है आपका इंद्रियामक अवस्था।
और इन अनुभवों की पुनरावृत्ति के कारण वातावरण में उपस्थित उद्दीपकों की कुछ विशेषताओं से परिचित होता है। बिल्कुल आसपास का जो इन्वायरमेंट होता है उसे बच्चा समझने का प्रयास करता है, देखता है। तभी तो जब बच्चे का दूसरी अवस्था आएगा, मतलब बच्चा अब दो साल से ज्यादा जाने लगेगा, तो उसमें क्या करती, नकल करने की प्रवृत्ति आने लगती है, क्योंकि अब बच्चा बड़ा हो रहा है, क्योंकि वो अपने इन्वायरमेंट से चीजों को क्या कर रहा है, ज्यादा से ज्यादा सीखने का प्रयास कर रहा है। शारीरिक रूप से चीजों को इधर उधर करना, बिल्कुल अब बच्चे को जो सामान अच्छा नहीं लगता उसको ऐसे करके फेंक देता है, अच्छा लगता है तो उसको पकड़ा रहता है। तो ये क्या करता है, शारीरिक क्रियाओं का प्रयोग करता है। किसी चीज को पकड़ना, अपने भावों को रोकर व्यक्त करना, जो चाहिए उसे दिखाकर अपनी बात कहना, इसके प्रमुख लक्षण है। अगर आप किसी बच्चे को, छोटा बच्चा है, अगर आप उसको खाना खिलाओगे ना तो वो खाना खाने के लिए ऐसे नहीं बोलता मैं नहीं खाऊंगा, क्योंकि इतना बोल ही नहीं पाता है। वो मुंह को फेरता है, ऐसे ऐसे करता है, हाथ सामने लाता है। तो ये क्या होता है, इसी एज के बच्चे होते हैं, तो ये अपनी इंद्रियों का प्रयोग कर रहे हैं, शारीरिक क्रियाओं का ज्यादा उपयोग कर रहे हैं। चलिए आगे देखिएगा, जो कुछ भी कहना या समझना होता है उसको अभिव्यक्ति गामक क्रियाओं के रूप में व्यक्त करता है। वस्तु का अस्तित्व तब तक होता है जब तक वह उसके सामने रहती है, परंतु दो वर्ष की समाप्ति होने तक वह वस्तुओं के प्रति अनुक्रिया करना प्रारंभ कर देता है, जो सीधे दृष्टिगोचर नहीं होता। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि जब बच्चा इस स्टेज में होता है ना, इन दोनों स्टेज में होता है, जीरो से आपके दो वर्ष में होता है, तो इस एज में क्या होता है कि अगर आप बच्चों के सामने कोई वस्तु रखोगे ना तो वो वस्तु उसको याद रहेगी, लेकिन जब आप उस वस्तु को उससे दूर कर दोगे ना तो उसको याद नहीं रहेगा। लेकिन जैसे जैसे बच्चे की उम्र बढ़ती है तो अगर वो वस्तु बच्चे के सामने नहीं भी है ना तब भी बच्चे को याद रहेगा। तो इस स्टेज में क्या होता है, जब तक बच्चे के सामने कोई वस्तु रखी हुई है तब तक वो उसे याद रहेगी। अब इसे हम एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है, ठीक है, एक आर्मी मैन का ले लेते हैं कि कोई आर्मी का व्यक्ति है जिसे छह महीने बाद छुट्टी मिलती है। अब वो छह महीने बाद आता है घर, तो अगर कोई बच्चा जीरो से दो वर्ष के बीच है ना, तो वो व्यक्ति जब तक अपने बच्चे के सामने रहेगा तब तक ये बच्चा ना अपने पिता को, मान लेते हैं पिता आते हैं आर्मी से और इन दोनों बच्चों के, इन दोनों मतलब जीरो से दो वर्ष के बच्चों के बीच, ठीक है, तो वो छुट्टी में बच्चों के पास आते हैं, अब अपने बच्चों के साथ रहते हैं, तो वो बच्चा ना तब तक पहचानता रहेगा जब तक वो उनके सामने रहेंगे। अगर वो व्यक्ति चले जाएंगे ना और फिर काफी दिनों बाद आएंगे, कुछ मंथ बाद आएंगे, तो यही बच्चे अब उस व्यक्ति को पहचान नहीं पाएंगे। तो ये इसकी एज होती है। लेकिन जब ये बड़े होते हैं धीरे धीरे तो होता क्या है कि ये बच्चे उनके साथ खेल रहे हैं, लेकिन अगर वो व्यक्ति चले भी जाए ना और बहुत दिन बाद भी आए, तब भी वो बच्चे क्या करेंगे, उन व्यक्ति को याद रखेंगे, अपने पिता को याद रखेंगे। तो ऐसा होता है, सिर्फ पिता से ही नहीं, किसी भी व्यक्ति से, किसी भी वस्तु से, किसी भी चीज से बच्चों का जो अस्तित्व होता है ऐसा ही बना रहता है। तो ये समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, एक इमेज के द्वारा समझेंगे।
देखिए, जैसे ये मान लीजिए कोई बच्चा है जो जीरो से दो वर्ष के बीच है, इसे हम क्या कहते हैं? संवेदी गामक अवस्था। किसके अनुसार? जीन पियाजे के अनुसार संवेदी गामक अवस्था। अब ये खिलौना सामने रखा हुआ है तो ये खिलौना तब तक बच्चे को याद रहेगा जब तक क्या होगा, ये बच्चा जब तक ये खिलौना बच्चे के सामने रहेगा। ठीक, अगर हम इस खिलौने को सामने हटा देंगे तो कुछ दिन बाद बच्चा खिलौने को भूल जाएगा। लेकिन यही बच्चा अगर पाँच साल का हो जाए, छह साल का हो जाए, तो उसे अपनी चीजों से बहुत प्रेम होता है। अगर वो गुम जाता है ना तो उस चीज के लिए, उस सामान के लिए, उस व्यक्ति के लिए बच्चे परेशान होने लगते हैं। तो ये इनकी अवस्थाएं हैं जिनका अध्ययन कौन करते हैं? जीन पियाजे जी करते हैं और इनके बारे में बताते हैं। जैसे हमने पढ़ा कि बच्चे क्या करते हैं, अपनी भावनाओं को प्रकट करते हैं किसके द्वारा? अपने संवेगों के द्वारा। अब ये बच्चे हैं, कोई चीज बुरी लगी रोने लगते हैं, कोई डराता है तो भयभीत हो जाते हैं, और अगर कोई चीज इन्हें क्या करती है, शॉक्ड, अगर आप इनको आवाज लगाओगे तो तुरंत ऐसे मुड़ कर देखते हैं बच्चे, तो ये शॉकिंग उसमें देखते हैं। तो बच्चे क्या करें, बोल कुछ नहीं रहे लेकिन अपने भावनाओं को, अपनी संवेदनाओं को क्या कर रहे हैं, प्रकट कर रहे हैं। साथ ही अगर कोई चीज बच्चे को अच्छी लग रही है तो बच्चे क्या करते हैं, इस तरह का भी मूवमेंट दिखाते हैं। तो ये है हमारा संवेदना इंद्रियगामक अवस्था जो जीरो से दो वर्ष की होती है। आगे बढ़ते हैं, पियाजे के अनुसार एक क्वेश्चन यहां से बन रहा है, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन भी करते जाएंगे। पियाजे के अनुसार संवेदी गामक अवस्था में खालिस्तान का आयु वर्ग शामिल होता है। संवेदी गामक अवस्था ये क्या है? जीवन की पहली अवस्था है, जीवन की पहली अवस्था है। तो इसे कितने भागों में बांटा गया है? इसे जीरो से दो वर्ष में बांटा गया है, ठीक, या जन्म से दो वर्ष में बांटा गया है। तो आंसर क्या होगा? क्या सात से ग्यारह वर्ष होगा? नहीं, सात से ग्यारह जो है वो आपका दूसरी अवस्था को बताता है। दो से सात वर्ष नहीं, ये तीसरी अवस्था है आपकी। सात से ग्यारह वर्ष क्या है आपकी? तीसरी अवस्था है। दो से सात वर्ष ये दूसरी अवस्था है, जन्म से दो वर्ष ये आपकी पहली अवस्था। तो यहाँ हमसे पूछा है संवेदी गामक अवस्था, और संवेदी गामक क्या है आपकी? पहली अवस्था है। तो ये क्या होती है? जन्म से दो वर्ष होती है जीन पियाजे के अनुसार। वैसे तो बच्चे का विकास माता के गर्भ में प्रारंभ हो जाता है। आप देखते होंगे बच्चे का हाथ पैर, मस्तिष्क, हृदय सब किसमें बनता है? आपके माता के गर्भ में। तो माता के गर्भ में उसका विकास शुरू हो जाता है। किंतु जीन पियाजे जी मानते हैं कि जो बालकों का मानसिक विकास होता है ना, उस आधार पर इन्होंने, चूंकि वास्तव में बच्चा माता के गर्भ में होता है तो वो कहाँ किसी चीज को सोच पाता है, समझ पाता है, देख पाता है, रिएक्ट कर पाता है, नहीं कर पाता है। तो इस आधार पर जीन पियाजे जी ने बताया कि जन्म से दो वर्ष तक जो पहली अवस्था होती है वो संवेदी गामक अवस्था होती है। फिर दूसरा आपका कौन सा होगा? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होगा जो दो से सात वर्ष होगा। फिर सात से बारह वर्ष जिसे हम मूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। फिर बारह से प्लस उधर अमूर्त हो जाएगा जिसमें बच्चा कल्पना करना प्रारंभ कर देता है।
अगला है आपका, अगला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था, पहली अवस्था जो कब से होती है, जन्म से दो वर्ष होती है, कि आयु के दौरान सबसे बेहतर सीखता है। सिंपल सी बात है, ये ये कहना चाह रहा है कि जब बच्चा जीरो से दो वर्ष का होता है तो वो सबसे ज्यादा किन चीजों के द्वारा सीखता है, तो ये बताना है। ऑप्शन है आपका भाषा के नए अर्जित ज्ञान के अनुप्रयोग के द्वारा नहीं। जब बच्चा क्या होता है आपका जीरो से दो वर्ष का होता है तो क्या वो बोल पाता है? नहीं बोल पाता, उसका इतना विकास ही नहीं हुआ रहता है कि वो बोल सके। जब बच्चा दो वर्ष से होने लगता है, जब जीरो से दो वर्ष के बीच होता है तो बच्चा हल्का हल्का वर्ड बोलता है, माँ पा ता, हंस, हंसता है, रोता है, लेकिन वो बोल नहीं पाता है। जैसे जैसे उसका शारीरिक विकास होता है वैसी वैसी वो भाषा का भी विकास करने लगता है। इंद्रियों के प्रयोग के द्वारा, बिल्कुल ये आंसर चूंकि नाम ही इसका है इंद्रिगामक अवस्था या संवेदीगामक अवस्था, तो पूछा है पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जो जन्म से दो वर्ष की होती है, तो इसमें सबसे बेहतर बालक किसके द्वारा सीखता है? इंद्रियों के प्रयोग के द्वारा। कोई सामान चाहिए होता है तो उसे वो पकड़ने का प्रयास करता है, तो ये होता है आपका इंद्रिगामक अवस्था जो जन्म से दो वर्ष होता है। मैं बार बार वही वही चीज को रिपीट कर रही हूँ, इसका उद्देश्य ये है कि जब आप ये क्लास अटेंड करें तो आप क्लास अटेंड करते करते ही चीजें आपको याद हो जाए और आपको रटना नहीं है। मैं फिर कह रही हूँ कि बाल मनोविज्ञान ऐसा सब्जेक्ट है कि आप जितना ज्यादा इसे समझेंगे, रियल लाइफ में फील करेंगे, छोटे छोटे बच्चे होते हैं आप उनको ऑब्जर्व करिएगा, ऑटोमेटिक चीजें आपको क्लियर होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा स्टेज है आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज, जिसे हम क्या कहते हैं, इसे हम पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। और इसका स्टेज हमने देखा कितना होता है, इसका उम्र दो से सात वर्ष होता है। इसमें बालक की उम्र क्या होती है, दो से सात वर्ष होती है। चलिए देखते हैं, पॉइंट पे ध्यान दीजिएगा। इस अवस्था में बालक स्वकेंद्रित व स्वार्थी ना होकर दूसरों के संपर्क से ज्ञान अर्जित करता है। अब इसका अर्थ क्या है, सबसे पहले हम जो बच्चा पहली अवस्था में था, तो जब पहली अवस्था में बच्चा होता है ना तो उसमें सोचने समझने की तो क्षमता होती नहीं है, वो अपने आप में ही मगन रहता है, उसको किसी से मतलब नहीं होता, क्योंकि बच्चा इतना छोटा रहता है ना कि वो चीजों को कैसे समझेगा। लेकिन जब बच्चा क्या होता है दो से सात वर्ष के बीच आता है तो वो लोगों से जुड़ना प्रारंभ कर देता है। अब वो बोलना शुरू कर देगा, उसके भाषा का भी विकास प्रारंभ हो जाएगा और बच्चा अब अपने में मगन नहीं रहेगा बल्कि चीजों से जुड़ना प्रारंभ कर देगा। वो खिलौनों के साथ भी अधिक खेलने लगेगा, वो आसपास के जो लोग होंगे उनकी जो भाषा होगी, उनका जो कार्य होगा, आसपास का जो वातावरण होगा, उनका क्या होगा, नकल करना प्रारंभ करता है। तो ये क्या है आपका पूर्व संक्रियात्मक अवस्था।
पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। दूसरा क्या है, अब वह खेल, अनुकरण, चित्र निर्माण तथा भाषा के माध्यम से वस्तुओं के संबंध में अपनी जानकारी अधिकाधिक बढ़ाने लगता है। अब चूंकि बच्चा बड़ा हो रहा है तो वो खिलौनों को देखता है। अच्छा, बच्चा जिज्ञासु प्रवृत्ति का भी बहुत ज्यादा होता है। जब वो खिलौने, मान लीजिए ये कोई खिलौना है, अगर आप बच्चे को क्या करेंगे ना, ऐसे दे देंगे, ये पानी का भी बॉटल अगर आप बच्चे को दे देंगे ना तो उसको बड़े गौर से देखेगा कि ये क्या है, ये ऐसे क्यों हो रहा है, आपसे तरह तरह के सवाल करेगा। तो as a parents, as a teacher, as a hostel warden आपका फर्ज होना चाहिए कि अगर आपसे बच्चा कोई भी सवाल कर रहा है तो आप उसको संतुष्टिजनक उसका क्या दें, उत्तर दें। तो ये होती है कौन, आपकी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। इसमें बच्चा जिज्ञासु भी बहुत अधिक होता है। धीरे धीरे वह प्रतीकों को ग्रहण करता है। आसपास जितनी भी चीजें होती है ना उन पर वो ज्ञान क्या करता है, बनाना शुरू कर देता है। अब वो सोचना प्रारंभ कर देता है कि ये सारी चीजें क्यों होती, इसके पीछे क्या कारण है। तो यहीं पर से बच्चे का जो क्या होता है, प्रारंभ हो जाता है किसी चीज को समझने का। लेकिन अभी तर्क करना बच्चा नहीं सीखा है। तर्क करना कब सीखेगा, तीसरे स्टेज में, मतलब मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। अभी बस चीजों को बच्चा क्या कर रहा है, जानने का प्रयास कर रहा है, लेकिन उस बारे में वो सोच नहीं पा रहा है। आप जितना बच्चों को बताओगे उतना ही वो समझेगा। किंतु किसी भी कार्य का क्या संबंध होता है तथा तार्किक चिंतन के प्रति अनभिज्ञ रहता है। वही सेम वही बातें कर रहा है जो मैंने बताया कि बच्चा तर्क करना भी, भी नहीं सीखा है, उसे आप जैसा बताओगे अभी वो वैसा मान लेगा। इस अवस्था में अनुकरणी, अनुकरणशीलता पाई जाती है। अनुकरणशीलता मतलब नकल करने की प्रवृत्ति। बच्चा बहुत ज्यादा नकल करता है, अपने पेरेंट्स को देखेगा तो उनके जैसा करेगा, जैसा आप भाषा बोलोगे उसी भाषा का वो क्या करेगा, प्रयोग करेगा। अच्छा, एक चीज का ध्यान रखिएगा, जब बच्चा अपने घर में जो भाषा सीखता है उसे हम क्या कहते हैं, प्राथमिक भाषा कहते हैं। ये क्या होता है आपका नेचुरल लैंग्वेज होता है। प्राकृतिक रूप से सीखा हुआ भाषा क्या होता है आपका, अर्जन कहलाता है। क्योंकि बच्चा इसमें बैठ के उसको प्रैक्टिस नहीं कराया जाता कि आप ऐसा बोलो, बच्चा ऑटोमेटिक क्या करता है, अपने इन्वायरमेंट से, अपने घर से भाषा को अर्जित कर लेता है। अर्जित कर लेता है मीन्स ग्रहण कर लेता है। तो ये बच्चे का फर्स्ट लैंग्वेज होता है। इस अवस्था में बालक के अनुकरणों से क्या आती है, परिपक्वता आती है। मतलब बच्चा जैसे जैसे नकल करता है ना, नकल के माध्यम से ही वो क्या होता है, परिपक्व होता है। मतलब उसका जो दिमाग है उसमें डेवलप होता है, उसका मानसिक विकास होता है। तो ये इसका अर्थ है। आगे बढ़ते हैं। तीसरा है आपका स्टेज ऑफ कॉन्क्रीट ऑपरेशन। इसे हम मूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं, जो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे।
मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। बस अब इतना जानिए कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है तो इसमें बच्चा तर्क करना प्रारंभ कर देता है, चिंतन करना प्रारंभ कर देता है, तो ये आपकी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है। अब बच्चा चूंकि बड़ा हो रहा है, फिर आता है आपका चौथा स्टेज अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो इसमें बच्चा क्या करता है, चीजों को और ज्यादा ब्रॉड रूप में समझने लगता है। और आगे हम कल देखेंगे, नोट्स बनाते चले। Thank you.
अब करंट अफेयर्स की तैयारी होगी और भी आसान, क्योंकि जितने भी विद्यार्थी हो, चाहे आप किसी भी कोचिंग से क्यों ना हो, आप बिल्कुल निःशुल्क हमारे संस्था पर आकर पढ़ सकते हैं ऑफलाइन, बिल्कुल फ्री। समय होगा शाम को पांच बजे, माह के प्रत्येक दूसरे शनिवार को, और जगह होगा Competition Community, Mangla Chowk, Bilaspur. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।